हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Technical Uttar Pradesh में। आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने realme 10 Pro या realme 10 Pro Plus का फ़ोन यूज करते हैं तो incoming call screen पे अपना फ़ोटो कैसे लगाएंगे। सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में प्ले स्टोर ओपन करना है। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद ऊपर आप लोगों को सर्च करना है I call screen. I call screen search करने के बाद यही एप्लीकेशन आपको दिखाई देगा। इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करके आप incoming call screen पे अपना फ़ोटो लगा सकते हैं, जिससे कि कोई भी कॉल आएगी तो आपका फ़ोटो दिखाई देगा। आप इसको डाउनलोड करके ओपन करेंगे तो कुछ ऐसा इंटरफेस मिलेगा, स्टार्ट फ्री ट्रायल का ऑप्शन मिलेगा और इसके जस्ट नीचे देखेंगे ट्राई लिमिटेड वर्जन का ऑप्शन मिलेगा। आप लोगों को जो लिमिटेड वर्जन है नीचे इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कुछ ऐसा इंटरफेस मिलेगा। स्लाइड करके लास्ट वाले पेज पे राइट साइड स्लाइड करके ये चले आएंगे। यहाँ पे लेट्स डू इट का ऑप्शन मिलता है, आपको इस पर क्लिक करना है। सेट डिफ़ॉल्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे I call screen पे आप लोगों को क्लिक करना है और राइट साइड नीचे की तरफ सेट एज डिफ़ॉल्ट का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर देना है। अब इसके बाद कुछ ऐसा इंटरफेस मिलेगा। राइट साइड नीचे की तरफ राइट का एरो बना हुआ है नीचे कॉर्नर में, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद फिर आप लोगों को राइट साइड सबसे नीचे सेटिंग का आइकान दिखाई देगा, इस सेटिंग के आइकान पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अगर आपको एड्स देखने को मिलते हैं तो इनको कट कर दीजिए। और यहाँ पे आप लोग देखेंगे चेंज वॉलपेपर का ऑप्शन आपको देखने को मिलता है, आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ग्रांट परमिशन पर क्लिक करेंगे, अलाउ कर दीजिएगा। इसके बाद फिर से आप लोगों को चेंज वॉलपेपर पर क्लिक करना है और यहाँ पे आप लोग देखेंगे बहुत से इमेजेस आपको दिखाई देंगे, लेकिन हमें ये इमेजेस नहीं लगाना है, हमें अपने फ़ोटो लगाने हैं वो भी गैलरी से। तो ऊपर देखेंगे चूज फ्रॉम गैलरी का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। जब आप इस पर क्लिक कर देंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप अपने गैलरी में आ जाएंगे, सारे फ़ोटो दिखाई देंगे। फ़ोटो नहीं दिख रहे हैं तो आपको लेफ्ट साइड ऊपर की तरफ थ्री लाइन दिख रही है, थ्री लाइन पर क्लिक करना है। आप अपनी गैलरी चूज कर लीजिएगा। इसके बाद गैलरी में आ जाएंगे, जिस भी जो है फोल्डर में आपका फ़ोटो उस पर क्लिक करके आप अपने फ़ोटो पर क्लिक कर देंगे। जब आप लोग फ़ोटो पर क्लिक कर देंगे तो अगर ऐसा इंटरफेस दिखाई दे तो इसको आप लोग कट कर दीजिएगा यहाँ पे कॉर्नर में। जब आप इसको कट कर देंगे तो यहाँ पे आपको फ़ोटो एडिट करने का ऑप्शन आएगा। अगर फिर एड्स देखने को मिलते हैं तो कट कर दीजिए। और अब देख सकते हैं क्रॉप कर सकते हैं जितना एरिया चाहिए और राइट साइड ऊपर की तरफ राइट के सिंबल पर क्लिक कर दीजिए। ये डेमो दिखा रहा है, जब incoming call आएगी तो ऐसा दिखाई देगा। स्लाइड करके कॉल को रिसीव कर सकते हैं, उसके जस्ट नीचे डिसलाइन पर क्लिक करके कॉल को कट पर कर पाएंगे। अब इसको सेट करना है तो राइट साइड ऊपर की तरफ राइट के सिंबल पर क्लिक करते ही आपका सक्सेसफुली incoming call screen के लिए आपका फ़ोटो सेट हो जाता है। वीडियो पसंद आए तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।